दोस्तों आज के इस video में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप भी माल्टा की जॉब्स के लिए सर्च कर सकते हैं और उन जॉब्स के लिए अप्लाई कर सकते हैं। जी हां दोस्तों, इंडिया में बैठे कैसे आप जॉब्स के लिए अप्लाई कर सकते हैं ऑनलाइन। बहुत सारे लोग बोलते हैं कि ऐसा पॉसिबल नहीं है, बहुत सारी झंझटें होती हैं, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं होगा दोस्तों। मैं इस वक्त दिल्ली में हूं और मैं आपको जॉब अप्लाई करके दिखाऊंगा और आपके सामने पूरा का पूरा प्रोसेस दिखाऊंगा, जॉब सर्च से लेकर के जॉब अप्लाई तक कैसे आप एप्लीकेशन सेंड कर सकते हैं दोस्तों। तो इसीलिए वीडियो के एंड तक बने रहें और वीडियो अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। बहुत सारे लोग बोलते हैं कि इंडिया में बैठे हैं तो जॉब्स अप्लाई नहीं कर सकते, दूसरे देशों के जॉब्स के लिए अप्लाई नहीं कर सकते, अगर उस कंट्री के हैं तभी उस कंट्री के जॉब्स के लिए अप्लाई कर सकते हैं। ऐसा कुछ भी नहीं है दोस्तों, ये सारी चीजें बस बोलने की होती है। मैं आपको आज अप्लाई करके दिखाऊंगा दोस्तों, एक ऐसी वेबसाइट पे लेके जाऊंगा आपको जहां पर आप जॉब सर्च भी कर सकते हो, जेन्युइन जॉब सर्च कर सकते हो, वेरीफाइड एम्प्लॉयर्स ढूंढ सकते हो और उन एम्प्लॉयर्स के लिए जॉब अप्लाई भी कर सकते हो दोस्तों। ये सारा पूरा का पूरा प्रोसेस मैं आपको अपने मोबाइल फोन पे दिखाऊंगा ताकि आप भी अपने मोबाइल फोन पे, जिन लोगों के पास लैपटॉप नहीं है वो अपने मोबाइल फोन पे ही ये प्रोसेस मतलब रिपीट कर सके और इन जॉब्स के लिए अप्लाई कर सके। आप चाहें तो किसी भी टाइप की जॉब्स के लिए अप्लाई कर सकते हैं दोस्तों। आज मैं आपको किसी एक जॉब के बारे में बताऊंगा, कोई एक पर्टिकुलर सी जॉब सर्च करूंगा और उस जॉब के बारे में बताऊंगा कि कैसे आप अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन उससे पहले मैं आपको क्लियर कर दूं कि भैया जिस प्रोसेस के बारे में मैं बताने वाला हूं उस प्रोसेस के लिए आपको चाहिए होगा एक europass cv और कवर लेटर। अगर आपके पास europass cv और कवर लेटर है तो भैया वीडियो के एंड होते ही जाकर के इन जॉब्स के लिए अप्लाई करें। और अगर आपको किसी भी टाइप की प्रॉब्लम आए तो भैया आप कमेंट बॉक्स में जाकर के पूछ सकते हैं, मैं आपको रिप्लाई करने की कोशिश करूंगा। और अगर आपके पास europass cv और कवर लेटर नहीं है दोस्तों तो आप हमें कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। हमें कॉन्टैक्ट करने के लिए नीचे दिए गए व्हाट्सएप नंबर पे हमें मैसेज कीजिए। साथ ही आप हमें इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं, फेसबुक पे फॉलो कर सकते हैं, मेल कर सकते हैं दोस्तों। हम आपकी सर्विस के लिए ट्वेंटी फोर सेवन अवेलेबल हैं। मैं आपको ले चलता हूं उस वेबसाइट पे, ज्यादा टाइम वेस्ट नहीं करूंगा आपका, क्योंकि मेरा भी टाइम कीमती है और आपका भी टाइम कीमती है। तो चलिए ले चलता हूं आपको अपनी मोबाइल स्क्रीन पर। सबसे पहले तो दोस्तों आपको अपने गूगल में सर्च कर लेना है jobs in malta dot com. Jobs in malta dot com search करते ही आपके सामने ये वेबसाइट खुल जाएगी। आप इस लिंक को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में से भी उठा सकते हैं दोस्तों। अब हम यहाँ पर सर्च करेंगे क्लीनर की जॉब। हमें क्लीनर की जॉब के लिए क्लीनर टाइप कर लेना है और सर्च कर लेना है दोस्तों। सिंपली सर्च करते हुए आप देख सकते हैं यहाँ पर कितनी सारी जॉब्स अवेलेबल हो चुकी हैं, वो वेरीफाइड एम्प्लॉयर्स के थ्रू अवेलेबल है। यहाँ पर जॉब्स जितनी भी है क्लीनर की। और इन सारी जॉब्स के लिए अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं तो आपको कुछ करना नहीं है दोस्तों, आपको सिंपली इस क्लीनर की जॉब के लिए क्लिक करना है। और उसके बाद आप नीचे देख सकते हैं यहाँ पर जॉब डिस्क्रिप्शन दिया हुआ है, ड्यूटीज़ एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ दी गई है, आपका टैलेंट प्रोफाइल दिया गया है, यहाँ पर फिर नीचे कंपनी के बारे में कुछ डिटेल्स दी गई है दोस्तों। फुल टाइम जॉब है, तीन साल का एक्सपीरियंस अगर आपके पास है तो आप इस जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हैं। एक से तीन साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए। नीचे आप देख सकते हैं लॉग इन टू अप्लाई का ऑप्शन है दोस्तों। आपको कुछ नहीं करना, लॉग इन टू अप्लाई वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है, फिर ये इंटरफेस आपके सामने आएगा। आप डायरेक्ट गूगल से लॉगिन कर सकते हैं या फिर ईमेल आईडी और पासवर्ड भी जनरेट कर सकते हैं। तो सिंपली हम डायरेक्ट गूगल से लॉगिन कर लेंगे। आप देख सकते हैं यहाँ पर आप अपना ऑफिशियल ईमेल आईडी यहाँ पर सिलेक्ट कर लिए। जो भी आपका ऑफिशियल ईमेल आईडी है उसको सिलेक्ट करने के बाद आप देख सकते हैं कि यहाँ पर ये रीडायरेक्ट कर दिया जाएगा आपके उसी जॉब वाले पेज पे। उसके बाद आप देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पर ऑटो अपडेट हो चुका है, मेरा नाम, मेरा ईमेल, मेरा फ़ोन नंबर, सब कुछ ऑटो अपडेट हो गया है दोस्तों। और नीचे मेरे पास ऑप्शन है attach your C V and additional documents. यहाँ पर क्योंकि मैंने पहले भी इस वेबसाइट पे अपना सीवी अटैच कर रखा था तो यहाँ पर ऑलरेडी मेरा सीवी अटैच्ड है दोस्तों। लेकिन नीचे एक ऑप्शन देख सकते हैं आप यहाँ पर अपलोड फ्रॉम डिवाइस, तो आप अपलोड फ्रॉम डिवाइस वाले ऑप्शन से अपना सीवी अटैच कर सकते हैं। नया सीवी जो भी आपको अपडेटेड सीवी अटैच करना है तो आप अटैच कर सकते हैं और पुराने वाले को डिलीट कर सकते हैं। यहाँ पर आपको अटैच करने के बाद नीचे आपके पास एक ऑप्शन है I agree, I accept the privacy and policy वगैरह वगैरह जो भी है, उस पर टिक करते हुए नीचे सबमिट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना दोस्तों। आपको बस इतना सा काम करना है। सबमिट वाले ऑप्शन पे क्लिक करते ही आपका जो है एप्लीकेशन लेटर जो है सेंड हो जाएगा आपके पास। यहाँ नोटिफिकेशन देख सकते हैं आप, एप्लीकेशन सक्सेसफुल। ऊपर लेफ्ट साइड में भी आप देख सकते हैं you applied for cleaner और कंपनी का नाम दिया गया है दोस्तों, कोड वगैरह कुछ कुछ दिया गया है यहाँ पर। तो देखा दोस्तों, आपके सामने है प्रूफ कि कैसे आप भी घर बैठे ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। देखा दोस्तों कितना आसान तरीका है, लॉगिन कैसे करना है, जॉब्स के लिए अप्लाई कैसे करना है, सीवी कैसे अपलोड करना है, सर्च कैसे करना है, ये सारी की सारी चीजें मैंने आपको बता दी। और ये सारी की सारी चीजें पॉसिबल है इंडिया में बैठकर। तो जो लोग आपको बोलते हैं कि भैया इंडिया से आप जॉब्स के लिए अप्लाई नहीं कर सकते, डायरेक्ट अप्लाई नहीं कर सकते, आपको गूगल पे जाकर के पहले एम्प्लॉयर को ढूंढना पड़ेगा, ये सारी चीजें नहीं है दोस्तों। आप चाहे तो लिंक्डइन पे जाकर के भी डायरेक्ट अप्लाई कर सकते हैं। लिंक्डइन के जरिए दोस्तों आप डायरेक्ट अप्लाई कर सकते हैं। साथ ही jobs in malta के बारे में मैंने आपको बताया, jobs in malta पे अपना एक अकाउंट क्रिएट कर लीजिए या फिर गूगल से साइन इन कर लीजिए, डायरेक्ट हो जाता है गूगल से साइन इन, और उसके बाद आप डायरेक्ट अप्लाई कर सकते हैं। I hope कि आपको जो प्रोसेस मैंने बताया है वो पूरा का पूरा प्रोसेस आपको समझ आया हो और ये वीडियो आपको पसंद आई हो। दोस्तों अगर आप इसी टाइप का कंटेंट देखना चाहते हैं, अलग अलग कंट्रीज में वीजा कैसे पाएं, अलग अलग कंट्रीज के वर्क परमिट्स के प्रोसेस के बारे में जानना चाहते हैं, जॉब्स के बारे में जानना चाहते हैं, तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि जल्दी से हमारे मेन चैनल public engine को जाकर चेकआउट कीजिए। और अगर आपको वहां की वीडियोस पसंद आए, वहां का कंटेंट पसंद आए, तो दोस्तों उस चैनल को सब्सक्राइब करना भी ना भूले। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को भी लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले। दोस्तों जल्दी से europass सीवी बनाइए और इन जॉब्स के लिए अप्लाई कीजिए। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।